नमस्कार, क्या आप जानते हैं, हमारे शरीर में 70-75 प्रतीशत पानी होता है। अगर हाँ, तो मेरा सवाल आप से है, कि अगर मैं अच्छे से अच्छा पानी पीऊं, तो क्या होगा? या एक दूशित पानी पीने से क्या होगा? खुद्रत ने हमारे शरीर को बनाया है, बैता हुआ जीवित पानी पीने के लिए, जी हाँ, आपने सही सुना, जीवित पानी जैसे नदी या ज़रने का पानी, आखिर ऐसा क्या है जीवित पानी में? मिस्टर हिरोनारी ओशीरो, CEO and founder of energy company and ex-engineer of Sony ने जब आज से 50 साल पहले ये रिसर्च चालू किया, तो पाया कि इसमें 3 प्रॉपरटीज होती हैं, पहला, microclustrin, दूसरा, antioxidant, तीसरा, alkaline, और फिर इन्होंने एक magical device का आविशकार किया, जो आपको घर बैठे ये सब प्रॉप को यूज किये, इसकी research 20 साल जापान की government hospital में चली, और फिर market में launch हुए energy, energy plus magic, और energy company की इस machine का नाम रखा गया, kangen, जिसका मतलब होता है, return to origin, इस नाम के साथ 22 साल में ये company 28 से भी जादा countries में अपने offices खोल चुकी हैं, और globally work कर रही है, अब इस जादूई machine की scientifically proven बातों के बारे में जानते हैं, पहला, micro clustering, यानि पतला पानी, ये पानी 6 गुना जादा hydrating होता है, normal पानी से, ये पानी इतना पतला होता है, कि इसमें आप देख सकते हैं, कैसे green tea जो कभी normal पानी में नहीं बनती, वो भी normal room temperature में इसमें dissolve हो जा रहा है, body में इसकी bio availability 6 गुना जादा होती है, दूसरा, antioxidant, antioxidant मतलब aging, हम सब अपनी बढ़ती हुए उम्र को रोक तो नहीं सकते, पर हाँ, slow जरूर कर सकते हैं, antioxidant खाना खाकर, antioxidant पानी पी कर, ये ORP चार्ट है, जिसमें minus मतलब slow, जितना आप minus की तरफ जाएंगे, उतना ये antioxidant है, और जितना हम plus की तरफ जाए उतना ये oxidize करेगा, जैसे आप देख सकते हैं आपके normal पानी की ORP value क्या है, आपकी favorite cold drink की ORP value क्या है, और इस दुनिया के सबसे powerful पानी, kangen की value क्या है, आप ऐसे लोगों को जरूर जानते होंगे, जिनकी immunity बहुत कमजोर है, ये दुनिया का सबसे powerful पानी, kangen water, उनको बहुत फाइदा पहुचाएगा, ये दुनिया का सबसे powerful पानी, kangen water, उनके लिए बहुत फाइदे मन्द है, तीसरा, alkaline, ये pH scale है, इसमें लाल का मतलब बहुत जादा acidic, blue का मतलब alkaline, और green का मतलब neutral होता है, हमारे blood का pH 7.3 होता है, और एक healthy शरीर का pH value, neutral और alkaline के बीच में होता है, ये है potential of hydrogen chart, इसमें हम pH check कर सकते हैं, ये तो हम सब जानते हैं, कि limit से जादा acid हमारे लिए अच्छा नहीं होता, वैसे alkaline बनाने के बहुत से तरीके हैं, जैसे पानी में चूना मिला देना, या पानी में नीबू का रस मिला देना, पर वो रोज की जिंदगी में पीना, या पीते रहना संभाव नहीं है, ये kangen machine, सीधा electrolysis process से alkaline पानी बनाती है, वो भी बीना किसी chemical को use किये, अब जैसा आप देख सकते हैं, नॉर्मल पानी का pH value क्या है, और इस coldering का pH value क्या है, और इस structured kangen water का pH value क्या है, excessive acidity या acid related समस्याव में ये पानी neutralize करने में मदद करता है, definitely, इन तीन properties को देख कर, आपको जीवित पानी के बारे में तो समझ आ ही गया होगा, आईए, अब आपको इसकी सबसे magical property के बारे में बताते हैं, आज कल chemical और pesticides का इस्तमाल हर सबजी और fall में हो रहा है, जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं, कि ये farmers क्या कर रहे हैं, ये इन सबजीों में pesticides शिड़क रहे हैं, और मज़े की चीज, ये जो chemical pesticides होते हैं, ये इनको किसी oil के साथ mix करके शिड़का जाता है, क्योंकि अगर बारिश हो गई, तो इसका सारा chemical और pesticides निकल जाएगा, लेकिन oil में mix करने से बारिश के पानी से भी ये नहीं निकलेगा, आज कल chemical और pesticides का use इतना बढ़ गया है, कि हम सड़ी और मरी हुई सबजी को भी fresh बना सकते हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं इस वीडियो में ये फार्मर मरी हुई धनिया को इस chemical solution में डुबाता है, और इसे बाहर निकालते ही कुछ देर में ये बिलकुल fresh बन जा रही है, और यही चीज़ हम market से जाकर खरीबते हैं, और इनका इनसानी शरीर के अंदर जाना कितना खतरन हो सकता है, ये आप अच्छे से जानते हैं, क्या आपके पास फॉलो या सबजियों में लगे हुए chemical को निकालने का solution है, शायद अब तक नहीं, हमारी मशीन में एक बटन दबाते ही 11.5 pH का पानी आता है, इस पानी से वाश करने पर आप देख सकते हैं कि सारा chemical साफ हो जाता है, नॉर्मल पानी को आईल के साथ मिक्स करने पर आईल कभी भी पानी के साथ dissolve नहीं होता है, पर वही केंगेन मशीन के 11.5 pH के पानी के साथ आईल को मिलाने पर ये आईल को emulsify कर देता है, इसी वज़े से वो pesticides और chemical जो आईल के साथ मिक्स होकर फलो या सबजियों से नहीं कि ये मशीन आपके पास होना चाहिए, क्या आप ऐसे लोगों को जानते हैं जिने इस कैंगेन मशीन की जरूरत है। बहुत से लोग इसका पानी पी कर बताते हैं कि उनकी बीमारी को ठीक करने में इस पानी ने मदद की है। खुद के थारेग में काफी सब्या थुई और थारेग मेरा पुली तरह फितम हुआ ओम्लिकल कैंसर डिपेक्ट हुआ तामजिया अपर डेडी डिपलेग